हेलो यारों, I hope you guys are doing wonderful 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 और आप अपनी पूरी ताकत से लगे हुए हैं दिसंबर एग्जामिनेशन की ओर। भले आप एग्जीक्यूटिव के हैं, प्रोफेशनल के लिए हैं, ये वीडियो आप दोनों के लिए है। पहले एग्जीक्यूटिव के बच्चों के लिए बात करूँगा, फिर प्रोफेशनल्स के ऊपर आऊँगा। एग्जीक्यूटिव के बच्चों, आशा करता हूँ आपकी तूफान, आपकी तैयारी तो पूरी तूफानी चल रही है। हर टॉपिक का, जैसे कि आपको कहा था कि आपके एग्जीक्यूटिव के अंदर be it old syllabus, new syllabus, आपके हर चैप्टर के तूफान Revision, ओल्ड सिलेबस के लिए तो स्कैनर सीरीज, न्यू सिलेबस के लिए भी लेटेस्ट तरीके से हम लोगों ने लिए न्यूमेरिकल सेशन, ऐसा बहुत कुछ लिया है। तो सबसे पहली चीज तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं आपको दे दूँगा एक प्रॉपर फाइल जिसमें सारे लिंक्स रहेंगे। You will get all the links there, जो जो link, you will get all the links there. सारे इंपॉर्टेंट यूट्यूब Revisions जो अभी तक लिए हैं वो वहाँ पर आपको मिल जाएँगे। और अब, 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 अब खास चीज बताता हूँ यारों, कल, कल हम लोग मिलने वाले हैं ऑन इलेवेंथ। कल हम लोग क्या करने वाले हैं, कल हम लोग सबसे पहले यार सबसे पहले मिलेंगे at 10 A M in the morning and 10 से लेकर 1 पी एम ये हमारा टारगेट रहेगा। इसके अंदर हम सबसे पहले कंप्लीट कर लेंगे ऑल दी अमेंडमेंट्स, जो भी दिसंबर के लिए अमेंडमेंट्स है वो, अलॉन्ग विथ अ तूफान Revision of take over code. तो कल सबसे पहले हम लोग 10 से 1 मिलेंगे, 10 से 1 में हम लोग अमेंडमेंट सारे कंप्लीट कर लेंगे और एक तूफान Revision कर देंगे टेक ओवर कोड का। एकदम डूएबल है, मजेदार तरीके से हो जाएगा और ये यहाँ पर याद भी हो जाएगा। टेक ओवर कोड यहाँ पे याद करवा के कंप्लीट कर लूँगा। फिर एक छोटा सा लंच ब्रेक हो जाएगा, इसमें आप चाहें तो Revisions, ये जो हमने अमेंडमेंट्स पढ़े हैं, ये जो Revision किया है, इसको फटाफट ग्लांस थ्रू करके आना ताकि आपका डन एंड डस्टेड हो जाएगा, आपको वापस पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। फिर हम लोग वापस मिलेंगे 2 बजे से, 2 पीएम से 5 पीएम एस्टिमेटेड हम वापस मिलेंगे। यहाँ पर हम करेंगे अनदर तूफान Revision ऑफ, सबसे पहले तूफान Revision होगा आपका बायबैक रेगुलेशन का, जो कि रिसेंटली नई नई रेगुलेशन आई है, अमेंड हुई है 2021 का बायबैक रेगुलेशन का एक तूफान Revision, और इसी के साथ में तूफान Revision करेंगे हम म्यूचुअल फंड का भी। तो सबसे पहले सुबह 10 बजे आपसे मिलूँगा, 10 बजे मिलकर हम लोग अमेंडमेंट्स को सबसे पहले रैप अप कर देंगे, हम लोग बहुत तूफान Revision कर लेंगे टेक ओवर कोड का। उसके बाद में आपका एक ब्रेक हो जाएगा, उस ब्रेक के बाद वापस जब हम मिलेंगे हम लोग करेंगे वापस Revision of 2 more chapters. ये क्या है यार, ये वो चैप्टर्स लिए मैंने जो चैप्टर्स मुझे लगता है कि इस एग्जामिनेशन के अंदर काफी महत्व रखने वाले हैं। सेकंड थिंग, हम ये नॉर्मल जैसे कि इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को Revision करते हैं, इस बार वैसा प्लान नहीं है। इस बार इंपॉर्टेंट टॉपिक्स Revision नहीं किए जाएँगे, इस बार हर टॉपिक का Revision किया जाएगा। जिस तरह से हर बार रिजल्ट्स आते हैं, बच्चे बहुत अच्छे तरीके से पास होते हैं, तो हमें भी एक लेवल अप करना होता है हमारी प्रिपरेशन को अपनी तरफ से। तो इस बार प्लानिंग है कि we are not just going to revise the important topics, we are going to revise every chapter का ऑलमोस्ट एवरी टॉपिक।
हर चैप्टर का हर टॉपिक इस बार रिवाइज होगा। तो हम कल जब मिलेंगे, कल हम लोग ये तीन महत्वपूर्ण चैप्टर्स को रिवाइज कर लेंगे और साथ ही साथ अमेंडमेंट्स भी सारे कंप्लीट कर लेंगे। आपको पता भी नहीं चलेगा और ये तीनों चैप्टर्स आपके खून में पॉजिटिव हो जाएंगे कल की डेट में, और वो भी कम से कम समय में, आपका कम से कम टाइम यूटिलाइज करते हुए हम लोग ये तीनों चैप्टर्स मस्ती से रिवाइज कर लेंगे। इसके बाद में भी कुछ और चैप्टर्स की भी Revision आपके आते रहेंगे और अनाउंस करते रहेंगे, कुछ ना कुछ आपके लिए आता रहेगा ताकि आपको Revision के लिए जो एक एक्स्ट्रा पुश चाहिए वो पुश हमारी तरफ से 100% मिलता रहे। This is for executive kids, ठीक है यार। अभी आपके रिसेंटली जो न्यूमेरिकल सेशन और कुछ चैप्टर्स के Revision मैंने लिए भी हैं, I hope आप लोगों ने वो भी देखे हो, नहीं भी देखे होंगे तो आपको प्रॉपरली लिंक्स के अंदर मिल जाएंगे। इस लिंक में आप जाइएगा और सिक्योरिटीज लॉ के अंदर तूफान Revision करके आपको एक लिंक मिलेगा, उसमें आपको सारे लेक्चर्स मस्ती से मिल जाएंगे। ओल्ड सिलेबस, न्यू सिलेबस, कल का जो Revision लेक्चर है, कल का जो marathon लेक्चर है, वो दोनों बच्चों के लिए। तो अगर आप ओल्ड सिलेबस के हैं तो भी आप बच्चों ने अटेंड करना है अच्छे से, अगर आप न्यू सिलेबस के हैं तो भी आप बच्चों ने अटेंड करना है। ये जो दोनों सेशंस कल प्लान किए, it is a single session वैसे, मतलब एक सिंगल marathon कह सकते हो आप इसको। ये न्यू और ओल्ड दोनों सिलेबस के बच्चों के लिए, अमेंडमेंट्स दोनों के लिए रहेंगे। Take over code, mutual fund as well as buyback regulation दोनों के लिए रहने वाला है। तो आप प्रेम से अटेंड करो। को बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो यूट्यूब पे बहुत समय से हमसे पढ़ रहे हैं, तो अगर वो चाहते हैं कि एक लाइव पढ़ने की इच्छा है तो कल लाइव यूट्यूब Revisions होने वाले हैं, ठीक है यार। खूब खूब पढ़ो एंड खूब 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 आगे बढ़ो और दिसंबर अटेम्प्ट के अंदर बहुत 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 अच्छे मार्क्स लेकर आओ। अब प्रोफेशनल के बच्चों से मैं बात करूंगा, लेकिन एक, लेकिन एक बहुत प्यारी सी स्टोरी है जो मैं सुनाने वाला हूं, तो आप चाहें तो फास्ट फॉरवर्ड करके आगे जा सकते हो, एंड के लिए रुकना, एंड में बहुत प्यारी सी स्टोरी है। अब बात करता हूं प्रोफेशनल के बच्चों के लिए। आ हा हा हा, प्रोफेशनल के बच्चों, आप बच्चों के लिए बहुत सारे तूफान Revisions ऑलरेडी यूट्यूब पे रखे हम लोगों ने। कॉर्पोरेट रीस्ट्रक्चरिंग का, सीआर का the best ever Revision, मतलब मेरे जीवन का जो one of the finest Revision मैंने रिकॉर्ड किया था वो यूट्यूब के ऊपर है। ऑब्वियसली आपको भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो एक पीडीएफ मिलेगा उसमें सारी यूट्यूब लिंक मिलेंगे, उसमें आपको सीआर के Revision links भी मिलेंगे। अगर आपने वो अभी तक नहीं देखे तो एंश्योर you see them, मतलब आपका पूरा सब्जेक्ट डिटेल में कवर हो जाएगा। एज I से कि इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रिवाइज नहीं किए, हमने सब कुछ रिवाइज किया उसके अंदर, सब कुछ रिवाइज किया अच्छे से। और ऐसे ही बहुत सारे आईबीसी के Revisions भी हैं, बहुत सारे सीएफ के Revisions भी हैं, वैल्यूएशन के Revision, सब चीजें मिलेगी आपको इस लिंक के अंदर, तो अच्छे से उसको देखना। अब आता है कि अब क्या आने वाला है सर, तो अब यारों बहुत सारी चीजें आने वाली है, बट अभी टॉप थ्री इमीडिएटली बता देता हूं। थर्टींथ से हम लोग मिलना चालू कर देंगे। From thirteenth we are gonna meet daily, आपके कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ सेशंस आएंगे। सबसे पहले अगर मैं आपको थर्टींथ और फोर्टींथ के बारे में अनाउंस कर दूं, थर्टींथ को आपका आएगा सीआईआरपी का एक अपडेटेड Revision. सीआईआरपी में कुछ अमेंडमेंट्स हैं, तो एक तूफान तरीके से कुछ तीन साढ़े तीन घंटे के अंदर पूरा सीआईआरपी सेक्शन नंबर सिक्स से लेकर थर्टी टू ए तक डिटेल्ड Revision करा देंगे। यहाँ पे याद ही कर लेंगे इन पूरे पूरे सेक्शंस को, और जो अपडेशन है वो भी इसके अंदर मैं मस्ती से करवा दूंगा, ठीक है यार।
हम सबको पता है बी इट सीआरवीआई का आईबीसी या be it IBC open book का आईबीसी, दोनों में ये चैप्टर कितना महत्व है, ये जो सेक्शन है सिक्स टू थर्टी टू है, ये कितने महत्व रखते हैं। एग्जाम में बॉम्बार्डिंग क्वेश्चंस होते हैं जनरली इन सेक्शंस के ऊपर। तो बहुत प्रेम से सबसे पहले हम लोग सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक को कम समय में सबसे ज्यादा मार्क्स अगर कवर करने हैं तो वो है सीआईआरपी। सबसे पहले सीआईआरपी पे आएंगे। सीआईआरपी का मैं ऑलरेडी Revision भी है यूट्यूब पे, बट ये और अपडेटेड Revision लेकर आ रहा हूं, इसमें अमेंडमेंट्स भी करवा दूंगा साथ में, जबरदस्त। और यहां पर हो जाएगा जैसे कि सिक्स से थर्टी टू ए तक। फिर नेक्स्ट डे हम लोग लिक्विडेशन का भी एक अपडेटेड Revision करेंगे जिसमें हम लोग थर्टी थ्री से लेकर फिफ्टी फोर जो सेक्शन नंबर वो पूरा कंप्लीट कर लेंगे। तो सबसे पहले ये दो तूफान अपडेटेड Revision आने वाले यूट्यूब पे आप सब बच्चों के लिए, ये रहेंगे मॉर्निंग एट ए एम पे, ठीक है यार, दोनों ही। उसके बाद में सिक्सटींथ को सीएफ का न्यूमेरिकल सेशन भी आ रहा है मॉर्निंग एट ए एम लाइव। एक एक न्यूमेरिकल जो आज तक आया वो सब हम लोग यहाँ पे देख के खत्म कर लेंगे। और मैं यहाँ पे आपको सब कुछ लिखता नहीं हूं, बट ऐसे इसके बाद back to back back to back आपके लिए कुछ ना कुछ सेशंस आने वाले हैं। सीएफ के चैप्टर वाइज Revision भी आने वाले हैं और तूफान बहुत कुछ आएगा। What I want from you is, अब ये तो आपको एक आइडिया दे ही दिया है, इसके अलावा भले ही ओल्ड सिलेबस हो भले ही न्यू सिलेबस हो, सबके अमेंडमेंट्स भी आएंगे, तो आप एकदम निश्चिंत रहो और मस्ती से पढ़ाई करो। मेन चीज क्या है गुंडे, जैसे जैसे एग्जाम करीब आता है, जैसे जैसे एग्जाम करीब आता है ना, एक दिल में धक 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 भी होती रहती है। तो ये जो सारे सेशंस आपके लिए होने वाले हैं ना, ये असिस्ट कर देते हैं, कहीं ना कहीं एक हाथ पकड़ के आपको एंड तक लेके जाते हैं कि आप घबराओ मत, चीजें बहुत प्रेम से आराम से हो जाएगी, जस्ट do your job, ठीक है। तो प्रोफेशनल के बच्चे हैं या आप एग्जीक्यूटिव के बच्चे हैं, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। एग्जीक्यूटिव के बच्चों से तो खैर सेशंस में मिल ही रहा था, कल सुबह दस बजे यूट्यूब लाइव मिलने वाला हूं, और प्रोफेशनल के बच्चों से थर्टींथ से सुबह आठ बजे मैं यूट्यूब लाइव मिलता रहूंगा। तो बड़ा मजा आएगा, बहुत सारी चीजें रिवाइज करेंगे और एक जो आपको पुश चाहिए वो यहां पे आपको मिल जाएगा। इसके अलावा एंश्योर के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो मैं Revision लिंक दे रहा हूं उसको आप बहुत अच्छे से देख लें, उसमें आपके लिए बहुत सारी चीजें रखी गई है, बहुत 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 सारी चीजें रखी गई है। और इसके अलावा बहुत सारे सेशंस आते रहेंगे, स्टे कनेक्टेड ताकि आपको सब चीजें मिल जाए, ठीक है गुंडे। अब यार एक बहुत प्यारी सी स्टोरी है, है ना, बस कोशिश करूंगा दो तीन मिनट में उस स्टोरी को सुना दूं, and there after I will be gone, और आप बच्चे अपनी पढ़ाई कंटिन्यू कर लीजिएगा। महाभारत की बात है, कल ही मैं क्लास में बच्चों को स्टोरी बता रहा था, तो I thought कि दिसंबर के बच्चों के साथ भी ये शेयर कर लेते हैं। महाभारत के एक छोटा सा इंस्टेंस है, आपने ज्यादातर बच्चों को पता ही होगा। महाभारत का युद्ध होने वाला था एंड दोनों दुर्योधन कौरवास की तरफ से एंड अर्जुन पांडवों की तरफ से कृष्ण भगवान से मदद मांगने के लिए गए थे। वहां जब पहुंचे, कृष्ण भगवान सो रहे थे, दुर्योधन पहले पहुंच गए। तो दुर्योधन जाके कृष्ण भगवान के सिर के पास में बैठ गए। क्या जैसे कृष्ण भगवान उठेंगे वो उनको देखेंगे और वो उनसे मांग लेंगे जो वो मांगना चाहते हैं। फिर अर्जुन पहुंचे, तो अर्जुन जाके लेट पहुंचे, अर्जुन दुर्योधन के बाद पहुंचे, तो वो जाके कृष्ण भगवान के पैर के समीप खड़े हो गए, ऐसा, ठीक है। अब कृष्ण भगवान जैसे ही उठे, कृष्ण भगवान जैसे ही उठे, दुर्योधन की जगह कृष्ण भगवान की नजर सामने पड़ी उनके चरणों के वहां पे जो अर्जुन खड़े थे। तो कृष्ण भगवान ने कहा कि हे अर्जुन, क्या हो गया, मांगो क्या चाहते हो?
अब वहाँ पे दुर्योधन का कहना था कि मैं पहले आया हूँ, मुझे पहले हक मिलना चाहिए मांगने का। कृष्ण भगवान के पास देने के लिए क्या था? कृष्ण भगवान के पास देने के लिए उनकी नारायण सेना थी और कृष्ण भगवान खुद थे, जबकि कृष्ण भगवान कह चुके थे कि मैं इस युद्ध में लड़ने वाला नहीं हूँ। आप दुर्योधन का कहना था कि मैं पहले आया हूँ, मैं पहले मांगने का हक रखता हूँ आपसे, इसीलिए तो मैं आपके समीप बैठा था। पर एक दूसरा तर्क भी है जो ये कहता है कि कृष्ण भगवान ने पहले अर्जुन को देखा, तो जिसको पहले देखा उसका पहले हक बनता है। खैर अंत में यह हुआ कि दुर्योधन ने मांग ली नारायण सेना कि मुझे सेना चाहिए, क्योंकि आप तो लड़ने वाले नहीं हो, तो आपकी सेना मुझे मिल जाएगी तो बहुत अच्छा हो जाएगा। और अर्जुन को मिले श्री कृष्ण खुद, जो कि लड़ने वाले भी नहीं थे। और एंड में युद्ध में क्या हुआ ये तो हम सबको पता है कि पांडव जीते, अर्जुन ने बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा किया वहाँ पे और पांडव उस युद्ध को जीते। क्यों ये स्टोरी इतनी महत्व रखती है और इस पॉइंट पे आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये है कारण उसका, हमें हमेशा जीवन में लगता है कि सर्कमस्टांसेस हमारे फेवर में नहीं है। हो सकता है आप बच्चों का भी एग्जाम है एक महीने के अंदर, हो सकता है आपके घर पे कोई परेशानी हो गई हो, कोई बीमारी हो गई हो, कोई व्यक्ति को कुछ हो गया होगा, घर में कुछ भी ऐसा चल रहा है जिसके कारण आप पढ़ नहीं पा रहे हो, या आपकी पर्सनल लाइफ में कुछ भी ऐसा चल रहा है जिसके कारण आप पढ़ नहीं पा रहे हो, सर्कमस्टांसेस आपके फेवर में नहीं है, ये बिल्कुल हो सकता है। बट ये स्टोरी ये समझाती है हमको कि सर्कमस्टांसेस आपके फेवर में नहीं भी हों तो भी आप बहुत अच्छे से विजयी हो सकते हो। अर्जुन वहाँ पे लेट पहुँचा था, अर्जुन को जो पोजीशन भी मिली वो दूर मिली थी, अर्जुन को मांगने का मौका भी नहीं मिला अच्छे से, लेकिन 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 फिर भी अंत में क्या हुआ हम सबको पता है। तो the most important thing that I love this about this story is कि आप सर्कमस्टांसेस के बारे में सोचो ही मत। सर्कमस्टांसेस फेवर में है नहीं है फर्क नहीं पड़ता, आप बस ये देखो कि क्या आप अपना 100% दे रहे हो क्या। आपको दिन में सिर्फ 4 घंटे मिल रहे हैं, क्या आप उस 4 घंटे में अपना 100% दे रहे हो क्या? आपको 6 घंटे मिल रहे हैं, आप 6 घंटे में 100% दे रहे हो क्या? आपको 8 घंटे मिल रहे हैं तो आप 8 घंटे में अपना 100% दे रहे हो क्या? आपको जितना समय मिल रहा है दिन भर पढ़ने के लिए, वहाँ आप अपना 100% दे रहे हो या नहीं, इज द रियल क्वेश्चन. अगर आप अपना 100% दे रहे हो तो बहुत बढ़िया एग्जामिनेशन होंगे, ये बात तय है। सो फॉरगेट अबाउट सर्कमस्टांसेस, क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, क्या अच्छा है क्या बुरा है, वो सब छोड़ दो। सिलेबस एग्जाम के मेरा एक महीने पहले कवर हुआ या 4 महीने पहले कवर हुआ, वो सब छोड़ दो। बस ये सोचो कि यहाँ से अगले एक महीने जो मेरे पास समय बचा है, क्या मैं तूफान तरीके से अपना 100% दे सकता हूँ क्या? बस आप वो देने पे ध्यान दो। You will be surprise with the result, magic will happen and you will be very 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 happy with the results. तो छोड़ दो ये सब और पूरी ताकत लगा दो अपने एग्जामिनेशन पे, और एक ही सवाल ध्यान में रखो कि क्या आप अपना 100% दे रहे हो क्या? सर्कमस्टांसेस फेवर में है या नहीं ये मायने नहीं रखता, क्या आप अपना 100% दे रहे हो नहीं दे रहे हो ये मायने रखता है। ठीक है गुंडे, तो खूब खूब पढ़ो एंड खूब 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 आगे बढ़ो। आपसे मिलता रहूँगा मैं यूट्यूब पे Revision के माध्यम से, लेकिन आई होप आपकी प्रिपरेशन बचे हुए समय में बहुत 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 अच्छी चल रही है। ठीक है गुंडे, खूब खूब पढ़ो एंड खूब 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 आगे बढ़ो। Bye bye.